सब्सक्राइब करने वाले हैं हमारी जो क्लास 12 की फ्लैमिंगो बुक है उसका सेकंड चैप्टर जो लॉस्ट स्प्रिंग है उसमें दो स्टोरी जिसमें से एक स्टोरी थी साहिब आलम के बारे में जो हम पिशली क्लास में डिस्कस कर चुके हैं और आज की क्लास में हम उसका सेकंड पार्ट यानि की दूसरा भाग डिस्कस करने वाले हैं जहां हम मुकेश नामक एक लड़के की स्टोरी डिस्कस करेंगे तो हमारी लेखी का वही है अनीज जंग जो की वंचित बच्चों को लेख करके उने देख करके थोड़ी से विशलित हो जाती हैं और उनकी कहानी जानने का प्रयास करती हैं तो इस बार भी ऐसा ही होगा कि यहां पर जो अनीज जंग है वो मुकेश नामक एक लड़के से मिलेंगी और उस लड़के के साथ उसके घर की तरफ जाएंगी और कैस उनका अनुबह रहता है घर जाते से में रास्ते में वो क्या अब्जर्व करती हैं उसके घर जाने के बाद उसके घर की दशा कैसी है मुकेश की और अंदर उसके माता पिता दादी उसकी भावी ये सारे लोग उनको क्या बताते हैं आसपास के कुछ नवयोकों से भी वो ब पात्र थे अनीज जंग और साहिब आलम वैसे ही आज की कहानी में भी हमारे दो ही मुक्य पात्र हमें देखने को मिलेंगे मुकेश और अनीज जंग लेखी का है और मुकेश यहां पर हमारे मुक्य पात्र होने वाले तो जहां हमारी कहानी शुरू होती है वहां पर सबसे पहल ये आज आज बनाने का काम की चूड़िया बनाने का का सब्सक्राइड होता है अगर हम यह देखें कि कांच को बिंदस्ट्रिफ यारी कांच की चूड़िया बनाने का काcommittee कहां होता है तो उसका केंदर बिंदू है फिरोजाबाद फिरोजाबाद में वैसे बहुत सारे हजारों परिवार रहते हैं जो इस एक ही कारिय में लगे हुए हैं लेकिन क्या वो उस कारिय को करके बहुत जादा समरद हो गए हैं क्या बहुत जादा अमीर हैं क्या बहुत जादा खुश है क्या उनका जीवन बहुत ही सामान्य तरीके से चल पा रहा है या नहीं चल पा रहा है तो इसी लिए यहां पर मुकेश का यह वाक के बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है I want to drive a car मैं एक कार चलाना चाहता हूँ मैं एक कार चलाना चाहता हूँ कह करके मुकेश जो है अपना खुद का मालिक स्वयम होने का यानि कि खुद अपना ही मास्टर होने का संकल्प दिखाता है दरणिश्य दिखाता है कि मैं किसी और के लिए काम नहीं करना चाहता है मैं यहां पर यह बात कहीं पर थोड़ी सी म्रग मरीचिका की तरह लगती है कि जिनों ने अपनी पूरी परिवार की पीडियां जो है एक ही काम को करते भी बिता दी कहीं ना कहीं कोई एक ऐसा विक्ति खड़ा होने का प्रयास कर रहा है जो उस लाइनेज को यानि की परंपरागत चले आ रहे उस कार्य को छोड़ करके कोई अन्यकार्य करने का स्वपन देख रहा है और वहां के लोगों को अगर देखा जाएगा तो यह उनके लिए एक सपने जैसा ही है कि जो कार्य वो लोग कर रहे है उसे छोड़ करके कोई अन्यकार्य वो कर पाएं तो लेकी का उसकी इस बात से बहुत जादा अचंबित भी होती है खुश भी होती है उसे अच्छा भी लगता है लेकिन उसी पर वो विचार भी करती है कि कहीं है ब्रग मरीचिका तो नहीं कि यह बस यहां से निकलने का प्रयास कर रहा है लेकिन अंत्रत है बाकी लोगों की तरह यहां से निकल यहां पर बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे परिवार हैं लगबग लगबग 20,000 बच्चे जो हैं छोटे बच्चे जिनकी आयू कम हैं और उनसे ऐसी हजाडियस इंडस्री में यानि जो खिम बरे उद्योग में कार्य कराना गैर कानूनी है लेकिन फिर भी यहां के लोग अप आपको अधे आधे बनेवे से या आधे तूटेवे से मकान आपको दिखाई देंगे घरों में गलियों में घर के चौक जो हैं उनमें सभी जगे चूडियों के बड़े बड़े धेर आपको दिखाई देते हैं वहां पर जो घरों की इस्तिती है वो आधे बनेवे या कच् पक्षी होती है गाय भैस इत्यादी जो होती है उन्हें रखा गया है उन्हें बांदा गया है जिन्हें देख करके उन्हें पुराने समय की याद आ जाती है कि कैसे पहले मनुष्य और परशु पक्षी एक ही घर में रहा करते थे co-existence जो है वहाँ पर दिखाई देता है यानि कि दोनों अलग-अलग प्रजातियों का मनुष्य प्रजाती और पशु प्रजाती दोनों कैसे मिल करके साथ में एक ही घर में रह रहे हैं उसे वो देखती हैं और आगे बढ़ करके जब वे उसके घर के बाहर पहुंसती हैं तब उन्हें उनका घर का द्रश्य भी दिखाई देता है कि इनका घर भी आधा बना हुआ है और आधा बनना भी बाकी है तोड़ा खराब तरीके से बना हुआ एक दर्वाजा है जैसे ही गेट को बजाया जाता है तब ही एक पतली दुबली सी यूती जो है निकल करके सामने आती है और आख करके अपना गूंगट निकालती है और उसकी आखें जो है आसुओं से भरी हुई है आसुओं से क्यों भरी है वह रो नहीं रही थी वह चूले पर खाना पका रही थी इससे धुमे की वज़े से उसकी आँखों से आसु निकलना शुरू हो जाते हैं। तो पुरे परिवार के लिए खाना बनाने का साहे कालिन भोजन का समय उनका हुआ था। उसी समय लेकी का जब वहाँ जाती है तो वह उस पतली दूबली सी यूती को देखती है जो उनका स्वागत करती है और उनके घर में लेके आती है। पर मुकेश की पिता फिर उनके बताते हैं जब बाची शुरू होती है कि मैंने अपना जीवन एक दरजी के तौर पर एक टेलर के तौर पर शुरू किया था। मैं कपड़े सिलता था। उसके बाद मैंने उस कार्य को छोड़ करके चूड़िया बनाने का कार्य शुरू कर दिया। जैसे तैसे भी हो सके। बस मैंने इस घर के निर्मान किया है, जो भी आधा बना हुआ है। उपर फूस की छट बनी हुई है जो हम चारा गायों बैसो क लिए रखते हैं। उसकी एक छट बनी भी है। और साथ में wobbil सी दिवारे हैं यानि के ऐसी दिवारे हैं जो कभी भी टोट सकती हैं कभी भी गिड़ सकती हैं तो उसको भी भैं बहुत ही फक्र के साथ दर्शाता है कि बस मैं अपने जीवन में जो कर सका, ये एक मकान बना पाया, अपने बच्चों को स्कूल भी नहीं बेच पाया, केवल उन्हें वही कला सिखा पाया, जो कला मुझे खुद को आती थी, और वो कला क्या थी? केवल और केवल चूडिया बनाने की कला, कि बई चूडिया कैसे बनाई जाती है काज की यही कला में इने सिखा पाया इसके अलावा मैं इनके लिए और कुछ नहीं कर पाया ऐसा वो अप अनीस जंग को बताते हैं डिसकुस करते हुए तब ही मुकेश की दादी बोल पड़ती है कि यही इनकी नीशती है, इनके भाग्य में यही लिखा है, तो पुराने लोग जो इस बात को बहुत मानते थे कि अगर मेरे नसीब में राज करना ही लिखा होता तो मैं राजा महराजाओं के यहां पैदा होता लेकिन इनका जन्म जो है वो चूडिया बनाने वाले परिवार में हुआ है तो भगवान की यही इच्छा रही होगी कि आगे बढ़कर अपने जीवन में यही काम करें वही पर अनीज जन्ग जो है आसपास दूसरे घरों की जिक्र करते हैं कि जहां भी देखो यूवतियों की यूगों की लंबी लंबी पंक्तिया बैटी हैं सामने लाल टेन के साथ में वो ले करके और चूडियों के टुकडों को जोडने का कार्य करते रहते हैं दाएं बाएं आगे पीछे घर में आहते में जहां भी देखिये चूडियों के धेर ही लगे हुएं अलग अलग रंग की चूडियां नीले रंग की चूडियां पीले रंग की चूडियां लाल रंग की चूडियां अलग अलग चूडियों के धेर ही यहां पर दिखाई दे वहां वो बैठे रहते हैं और चूडियों को जोड़ते रहते हैं। चूडिया बनाने का कारिय करते रहते हैं। इसलिए कई बच्चे वयस्क होने से पहले ही यानि 18 वर्ष की आयू होने से पहले ही अपनी आँखों की रोशनी खो देते हैं। उसके दो-तीर मुख्य कारण है उच्चतापमान होना, वहाँ पर बहुत जादा हाई टेमपरेचर है भट्टियों की वज़े से। दूसरा, वह जो कोठडियां बनीवी वहाँ पर पूरी तरीके से अंदकार छाएँ रहता है, पूरी तरीके से अंढहरा रहता है, ना तो वहाँ पर खुली हवा पहुच पाती है, ना ही सूरज की रोशनी पहुच पाती है। और तीसरा सबसे मुख्य कारण क्या है कि वे लोग चूडियों की घिसाई करते हैं और घिसाई करते समय जो glass dust होती है यानि काच की धूल जो होती है वो उनकी आँखों को लगातार damage करती है जिसकी वज़े से वयस्क होने से पूर वही यानि 18 वर्ष की आयू प्राप्ट करने से पहले ही वो अपनी आखों की रोशनी पूरी तरीके से खो देते हैं तो यह हमें इस चेप्टर में या तक दिखाई देता है उसी समय हम देखते हैं कि एक व्रद महिला के पास में सविता नाम की एक नव यूती बैठी होती है उस नव यूती को देख करके अनीश जंग मन में विचार करती हैं कि क्या यह सविता नाम की लड़की जो चूडिया बना रही है इसे इस चूडियों की पवित्रता के बारे में पता भी है कि क्या भारतिये महिलाओं के लिए चूडियों का महत्व होता है क्योंकि वे इसे सुहाग का प्रतीक मानती हैं और इसी तरह मैं कलपना करने लगती हैं कि एक दिन जब ये बैठी होगी इसके सर पर लाकर के एक लाल रंग का गुंगट ओड़ा दिया जाएगा और इसे चूडिया पैना ही जाएंगी उसी के पास में एक व्रद्ध महिला बैठी हैं जिनके हातों में चूडिया हैं और वे अपने जीव में कभी भी भर पेट भोजन नहीं कर पाई उसी समय जब उनके हस्बेंड वहाँ पर बैठे हैं जिनकी बड़ी बड़ी सफेद रंग की डाड़ी है और वो आकर के कहते हैं कि मैं अपने जीवन में केवल इस मकान का ही निर्मान कर पाया हूं और कुछ भी नहीं कर पाया त लेकिन ये कार ये जो है इतना भी मुनाफा देने वाला नहीं है फाइदा देने वाला नहीं है कि भाई वे दो वक्त की रोटी भी ठीक से खा सके ये चीज हमें हर घर में हर परिवार में वहाँ पर दिखाई देती है तब हमारी जो लेखी का है अनीज जंग वहाँ पर एक योको का समूह देखती है, योको का समूह मतलत जवान लोग आपस में खड़े हो के बातचीत कर रहे होते हैं, वहाँ जाकर के उनसे बात करने का प्रयास करती है कि आप लोग अपना सहकारिता समूह क्यों नहीं बना लेते, सहकारिता समूह क्या होता है गाइस, कि लोग जो है आपस में एक group बना लें एक organization बना लें जिसमें आप अपने वस्तुओं का rate तै कर सकते हैं कैसे सावान बेचा जाएगा या खरीदा जाएगा उसके नियम बना लेते हैं ताकि इनका आपस में होने वाली जो परतीसपरदा है जो एक unfair competition है उसे रोका जा सके और सभी लोगों को कम से कम इतना पैसा तो मिल पाए कि वो आराम से अपना घर चला सके दो वक्त का भोजन आराम से कर सके और अपनी मूल भूत आउशक्ताओं को पूरा कर सके तो जब अनीज जंग योकों से कहते हैं कि तुम अपना एक ऐसा group क्यों नहीं बना लेते एक ऐसा circle क्यों नहीं बन आते हैं अवास्तविक तोर पर वे सभी लोग उनके विपरीत हो जाएंगे उनके विरोध में आ जाएंगे और वे कहते हैं कि हमें मारा जाएगा पीटा जाएगा घसीटा जाएगा जेल में डाल दिया जाएगा अगर हम ऐसा कोई प्रयास करते हैं तो इसलिए हम चाहा कर अपना सहकारिता समू जो है कॉपरेटिव गुरुप जो है ऐसा कुछ भी निर्मान नहीं कर सकते या ऐसा कोई प्रयास हम लोग नहीं कर सकते ये बात सुनकर के अनीश जंग जो है फिर से अपने विचारों में खो जाती है क्यार ये कैसा जीवन है ये कैसी इस्तिती है कि यह पर पिता जो है वो अपने पुत्र के बड़े होने से पहले ही उस पर ये सारी जिम्मेदारियां लाद देता है और वो बिना सोचे समझे क्योंकि परीपक को तो है नहीं ना मिच्योर तो है नहीं छोटा बच्चा है 15 साल का 16 साल का 14 साल का उस पर पहले ही ये सारी यतिया अपना भाग्य मान लेता है कि मुझे भी अपने जीवन में यही सब करना पड़ेगा इसके अलावा या इससे बाहर जाकर मैं और कुछ भी नहीं कर सकता तो बड़ी स्वभाविक्ता से वो इस बात को स्विकार कर लेते हैं और इस तरह से हम देख रहे हैं कि फिरोजा नहीं अपनी पीडियां बिता रहे हैं कोई भी इससे बाहर निकलने का प्रयास नहीं कर पा रहा है कोई भी इस बारे में विचार नहीं कर पा रहा है किसी में भी वहाँ पर नेत्रित्व की शमता नहीं है कि इन सारे लोगों का लीडर बन सके नेता बन सके और इनको एक सही रास्ता दिखा सके जिससे सभी लोग साथ मिल करके इन परिस्तितियों से इन परेशानियों से बाहर निकल पाएं तब फिर से अनीज जंग के दिमाग में वही विचार आता है जो विचार हमने इस कहानी के शुरुवात में सुना था मैं गाड़ी चलाना चाहता हूं I want to drive a car म कार चलाना चाहता तो यहां पर आप देखिए कि इस वाक्य का कितना महत्व है क्योंकि इस पूरे चैप्टर में हमने देखा कि हर परिवार हर घर अपने आपको इस चीज का नियती मान करके चूडिया बनाना और इसी कूचकर में फसे रहना इनी दलालों और बिचोलियों क के बीच में फसे रहना हमारी नियती है इससे जादा इसके बाहर हम लोग और कुछ भी नहीं कर सकते हमारे बस में कुछ भी नहीं है लेकिन उसी समय एक लड़का खड़ा होकर उन्हीं के बीच में से कहता है I want to drive a car मैं एक कार चलाना चाहता हूं तो यह बात सुनकर के जब अनीज जंग मुकेश की तरफ देखती है तो उनकी आखे चमक उठती है उनको एक खुशी सी महसूस होती है कि चलो कम से कम कोई तो इस चीज से बाहर निकलने का प्रयास कर रहा है तब ही उससे और बातचीत करने का प्रयास करती है उनसे पूर यह तुम कहां जाऊगे तो तो दूर हाथ करका इशारा करके बताता है कि वहाँ पर एक motor mechanic है, वहाँ पर मैं mechanic का काम सीखने के लिए जाओंगा, तो वो कहती है भाई वो तो तुम्हारे गड़ से बहुत दूर है, तुम्हां कैसे जाओगे, तो वो कहता है कि मैं paddle चला जाओंगा, लेकिन मैं जाओंगा ज़रूर, उसी के कुछ शन बात, वो पूछती है कि अच्छा क्या तुम airplane चलाने की भी सोचते हो क्या, हवाई जाइच चलाने का भी mood है क्या, कार चलाने के साथ साथ, तो एक दम से मुकेश जो है, वो legit महसूस करता है, उसको लज्जा आजाती है, कि देखो मैंने अपनी मन की बात इनको बताई, और ये मेरा मजाग उड़ाने का प्रयास करता है, क्योंकि मैं कार चलाना चाता हूँ, तो ये पूछ रहे हैं, भीया एरोपलेन भी चलाना चाते हो क्या, लेकिन अच्छी बात ये है, खुशी की बात ये है, कि उसकी लज्जा जो है, वो अभी तक पश्चाताप में बदली नहीं है, यानि उसे इस बात का पश्चाताप नहीं हुआ है, कि मैं अपने जीवन में कुछ करना चाता था, मैं अपने जीवन में कार चलाना चाहता था लेकिन कार नहीं चला पाया सबसे अच्छी बात यह है कि मुकेश के पास अभी भी मौका है मुकेश के पास अभी भी ये इस्तिती बनी हुई है कि वो आराम से चाहे तो जाकर के मेकेनिक का कारे सीख सकता है कारे चला सकता है क्योंकि अगर हम मुकेश के नजरिये से देखें तो उसने फिरोजाबाद की सडकों पर दोड़ती हुई कारे तो देखी है लेकिन फिरोजाबाद के उपर से उतने हवाई जहाज नहीं उड़ते हैं तो इसलिए मैं हवाई जहाज उड़ाने का सपना नहीं देखता बस कारे चलाने का सपना देखता है तो गाईस ये है हमारा चैप्टर मुकेश के बारे में, मुकेश के जीवन के बारे में मुकेश के परिवार के बारे में और साथ ही साथ मुकेश कैसे परिवेश में किस प्रकार के वातावरण में अपना जीवन जी रहा है और उसके साथी लोग यानि वही के निवासी किस तरह की विचारधारा से अपना जीवन आके बढ़ा रहे है और उनमें मुकेश जो है वो एक आशा की किरण की तरह है जो की बाकी सब लोगों के लिए एक उधारन की तरह बन कर सामने आएगा जहां पर उन्हें ये समझ में आएगा कि इसके अलावा अन्य भी कार्य है जिनें किया जा सकता है तो guys उमीद करता हूँ आज का जो lecture है, story है आपको बहुत अच्छी लगी होगी इससे पहले भी हम लोग इसका first part cover कर चुके है, first lecture जो है हमारा वो भी आचुका है first chapter का, वो भी अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं thank you very much, I'll see you soon in my next lecture, till that take care of yourself, bye bye, I'll see you soon